Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, ayush का stray vacancy round का रिजल्ट आ चुका है। मैं आपको यहाँ पर category wise, course wise cut off बताऊंगा। कट ऑफ काफ़ी लो रही है, लेकिन इस साल पहली बार ऐसा हुआ है कि वेटनरी की कट ऑफ बीएमएस से भी लो रही है। नहीं तो वेटनरी की कट ऑफ ज़्यादा ही रहती है आयुर्वेद से, लेकिन इस बार वेटनरी की काफ़ी डाउन कट ऑफ रही है। तो मैं आपको ayush की BMS, BHMS, BSMS, BOMS की category wise cutoff बताऊंगा, इंस्टीट्यूट वाइज कट ऑफ बताऊंगा, कौन से इंस्टीट्यूट में कितनी कट ऑफ मार्क्स पर कितनी रैंक पर कॉलेज मिला है। तो ये इस वीडियो में बात करेंगे हम। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो इस प्रकार के वीडियोस होते हैं इसमें मेरे को बहुत ही ज़्यादा समय लगता है कट ऑफ निकालने के लिए। अभी मैं देखिए इस वीडियो में सुबह पाँच बजे से लगा हुआ था, तो ऐसे वीडियो बनाने के लिए काफ़ी समय लगता है। अगर ये किसी स्टूडेंट के वीडियो काम का नहीं होता है फिर भी इसको लाइक करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास ये वीडियो पहुंच सके। आ, मैं ये भी जानता हूं कि ये वीडियो इस प्रकार के जो वीडियोज होते हैं हर एक स्टूडेंट के काम के नहीं होते हैं, लेकिन अगर आपके काम के भी नहीं होंगे और लाइक करेंगे तो ये ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक वीडियो पहुंचेगा। इसमें व्यूज़ का ऐसा कोई चक्कर नहीं है कि व्यूज़ बनाने के लिए, व्यूज़ कमाने के लिए हम वीडियो बनाते हैं। ये वीडियो इसलिए बनाया जाता है कि काफ़ी स्टूडेंट्स को इसकी ज़रूरत होती है, वो उसकी कुछ फ्यूचर की प्लानिंग्स होती हैं कट ऑफ को देखने के बाद में। चलो ये रही बात वीडियो की। अब हम आपको category wise cutoff बताएंगे। तो सबसे पहले मैं बीएमएस की कट ऑफ बताता हूं आपको। बीएमएस में आपको पता ही है all india quota होता है, government एडेड होता है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोटा होता है। तो सबसे पहले हम government कोटा की बात करते हैं, all india quota government की। तो जनरल कैटेगरी में 510 कट ऑफ रही है। इसके बाद में ईडब्ल्यूएस की 507 रही है, ओबीसी की 508 कट ऑफ रही है, एससी की 381 मार्क्स कट ऑफ रही है और एसटी की जो कट ऑफ रही है वो 310 कट ऑफ रही है इसकी। ऐसे ही बीएमएस course के लिए हम government एडेड कोटा की बात करें इसमें, तो इसमें 508 जनरल कैटेगरी की, ईडब्ल्यूएस की 507, ओबीसी की 510, एससी की 381 और एसटी की कट ऑफ रही है 310।
इसके बाद में हम बीएमएस course के लिए बीएचयू की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी में 582 मार्क्स पर कट ऑफ रही है ये। बीएमएस course के लिए एनआईए जयपुर की ओपन कैटेगरी की जो कट ऑफ रही है वो 567 कट ऑफ रही है। इसमें ईडब्ल्यूएस की 559 कट ऑफ रही है। इसमें ओबीसी की 558 रही है एनआईए जयपुर की। एससी कैटेगरी की 425 और एसटी कैटेगरी की 389 कट ऑफ रही है एनआईए जयपुर बीएमएस course के लिए। अब हम बीएमएस course के लिए ही सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की बात करें तो जनरल कैटेगरी में 524 मार्क्स कट ऑफ रही है और इसमें एससी कैटेगरी में 412 मार्क्स और एसटी कैटेगरी में 378 मार्क्स कट ऑफ रही है शिलोंग की बीएमएस course के लिए। बीएमएस course के लिए ही सेंट्रल यूनिवर्सिटी जामनगर गुजरात की बात करें हम तो ओपन कैटेगरी की 552 कट ऑफ रही है, ओबीसी की 554 कट ऑफ रही है। तो ये तो थी बीएमएस course के लिए category wise को, कोटा वाइज कट ऑफ जो मैंने आपको बताई है। अब हम बात करते हैं bhms course के लिए। तो bhms course में ऑल इंडिया government कोटा की जो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रही है वो 415 कट ऑफ रही है, ईडब्ल्यूएस की 355 रही है, ओबीसी की 410 रही है, एससी की 359 और एसटी की 302 कट ऑफ रही है bhms course के लिए all india quota government. अब bhms course के लिए ही all India government aided quota की बात करें तो जनरल कैटेगरी में 414, ईडब्ल्यूएस 379, ओबीसी 405, एससी 357 और एसटी 295 कट ऑफ रही है government एडेड कोटा के लिए bhms course के लिए। अब हम बात करते हैं bhms में सेंट्रल यूनिवर्सिटी कोलकाता, नेशनल जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है कोलकाता, उसकी बात करते हैं। जनरल कैटेगरी में 519 marks, EWS 504 marks, OBC 467 marks, SC 395 marks पर कट ऑफ रही है bhms course के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी में कैटेगरी वाइज। अभी bhms course होम्योपैथिक जो course है उसी के लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की कट ऑफ देखें हम तो जनरल कैटेगरी की 446, ईडब्ल्यूएस की 374, ओबीसी की 436 कट ऑफ रही है सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग में होम्योपैथिक course के लिए।
इसके बाद में हम बात करते हैं bsms, जो सिद्धार्था course है, केरला का, का course है। केरला में ये सीधा course चलता है। तो government कोटा की बात करें, जनरल कैटेगरी में 418 marks, E W S 369 marks, O B C 430, sorry 413, S T 133 category में रही है marks cut off B M S course के लिए। अब बात कर लेते हैं बी यू एम एस, यानी कि जो यूनानी course है उसके लिए government कोटा के लिए जनरल कैटेगरी 388, इसके बाद ई डब्ल्यू एस की 353, ओ बी सी की 376, एस सी की 280 और एस टी की कट ऑफ रही है 140। तो ये कट ऑफ रही है बी यू एम एस की। तो मैंने stray vacancy round की कंप्लीट आपको कट ऑफ बता दी है। इसमें जो stray vacancy round हुआ था आयुर्वेद का, उसमें स्टूडेंट से विलिंगनेस पूछा गया था कि क्या आप इस राउंड के लिए विलिंग, इस राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। तो स्टूडेंट ने विलिंगनेस दिया था, उसके बाद ही ये जो सीटें हैं उन पे अलॉटमेंट हुआ था वैकेंट सीटों पर। अगर इसी प्रकार से mbbs के लिए भी होता stray vacancy round में, तो इतनी ज़्यादा सीटें वैकेंट होने के चांसेस नहीं थे। लेकिन जो भी है, अभी फाइनल stray vacancy round का रिजल्ट 23 अप्रैल को आ जाएगा। ये 22 अप्रैल यानी आज भी आ सकता है। अगर आज नहीं आता है तो कल तो डेफिनेटली ये रिजल्ट आ जाएगा mbbs का स्ट्रे का। जैसे रिजल्ट आएगा हम आपको कट ऑफ बता देंगे। तो मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।